ओम शांति। गुड मॉर्निंग। चार जनवरी 2022। मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। बाप दादा सामने संदली पर बैठे हैं और हम सब फरिश्ते बाप दादा के सामने बैठे हैं। बाप दादा दृष्टि दे रहे हैं और वरदानों से भरपूर कर रहे हैं। बाबा बोले, बच्चों aaj ki murli से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा, मीठे बाबा, आज आपने हमें बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। बाबा आज आपने हमें बताया, मीठे बच्चे खामियों का दान देकर फिर अगर कोई भूल हो जाए तो बताना है, मियाँ मिट्ठू नहीं बनना है, कभी भी रूठना नहीं है। संगम पर आकर बाबा ने हमें अपना परिचय दिया और हमारा परिचय हमें दिया कि हम कौन हैं। और बाबा ने हमें इतनी नॉलेज दी और बाबा की याद में हमने सारी खामियां बाबा को दान दे दी। बाबा कहते हैं ना, मुझे सिर्फ खोटे सिक्के चाहिए। वो सारे खोटे सिक्के बाबा को दे दिए। देने के बाद भी अगर कोई मुझ आत्मा से भूल हो जाती है तो वो भूल को मैं छुपाऊं नहीं, सच सच बाबा को बताऊं। और कभी भी मियाँ मिट्ठू नहीं बनना कि मेरा योग बहुत अच्छा है, मैं बहुत योग करती हूँ। औरों को मतलब अपने बारे में ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। बस बाबा के साथ 24 घंटे बाबा की याद में रहें, बाबा की याद में हर कर्म करते रहें। बस मैं आत्मा कभी भी अपने पुरुषार्थ का ढिंढोरा ना पीटूं। कोई भी बात है, बाबा करण करावन हार है, मैं नहीं कर रहा। कोई सेवा करी, बाबा की सेवा बाबा ने कराई, तो कभी भी मियाँ मिट्ठू नहीं बनना। मियाँ मिट्ठू बनना मतलब देह अभिमान में आना। तो मुझे कभी भी देह अभिमान में आना ही नहीं है, क्योंकि बाबा ने मुझे क्या कहा कि बच्चे अपने को देही अभिमानी समझो, तुम आत्मा हो, आत्मा का पाठ पक्का करना है। और फिर मुझे कभी किसी से भी रूठना नहीं है।
कई बच्चे सेंटर में रूठ जाते हैं, फिर उसके बाद मुरली सुनने नहीं आते। बाबा कहते हैं, तो बाबा कहते हैं कभी भी बाबा से नहीं रूठना, मुरली से नहीं रूठना। कोई बात हो भी गई है तो उसको जल्दी से जल्दी ख़त्म करना है, ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं फैलाने हैं, सबके प्रति मनसा दुआएं देते रहना है। ये भी बाबा के बच्चे हैं, ये भी आत्मा भाई भाई है। बाबा ने संडे की मुरली में कहा ना कि सब क्या है, मनसा सेवा करनी है। तो मैं आत्मा अपने को चेक करूं कि मैं कोई भी अगर मेरे से भूल होती है तो मैं बाबा को फ़ौरन बताती हूँ और वो भूल दोबारा ना हो, और फिर मुझे देही अभिमानी बनना है। जो करण करावनहार करा रहा है, सेवा जो भी हो रही है वो बाबा ही करा रहा है। और किसी से भी नहीं रूठना, किसी भी आत्मा से नहीं रूठना। किसी ने कुछ कह दिया कोई बात नहीं, किसी ने कुछ कह दिया, बस एक चीज बुद्धि में लगे, क्या हुआ तो बस, क्या हुआ तो कह दिया, बस हल्के हो जाओ, बिंदी लगा दो। फिर बाबा आज आपने प्रश्न में पूछा कि कौन सी बात सिमरन कर अपार खुशी में रहो, किस बात से कभी रंज नाराज नहीं होना। तो कौन सी बात हम अंदर ही अंदर सिमरन करते रहें जिससे कि हमें अपार खुशी हो। तो सबसे पहले हमें कौन मिला? अगर मैं आत्मा बार बार ये सिमरन करूंगी कि मैं कितना भाग्यशाली आत्मा हूं कि मुझे स्वयं भगवान मिले हैं, मुझे भगवान अभी इस समय राजयोग सिखला रहे हैं। किस लिए सिखला रहे हैं? कि मुझे कहाँ जाना, राजयोग सीख के फिर मुझे सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजा बनेंगे हम। तो सदा खुशी रहेगी कि कौन आया है, मुझे स्वयं भगवान पढ़ाते हैं। रोज सवेरे सवेरे अमृत वेले मुझसे भगवान मिलने आते हैं और मैं भगवान से कितनी शक्तियां लेता हूँ, अपने को कितना चार्ज करता हूँ, जो सारा दिन वो चार्जिंग अंदर ही अंदर चलती रहे। तो कितनी खुशी होती है कि मुझे भगवान मिला है। दुनिया में तो अगर किसी को कोई मिनिस्टर भी मिल जाए ना तो वो अपने आप को कितना ऊंचा समझता है कि आज तो मुझे क्या मिल गया। और हमें कौन मिला? हमें भगवान मिला, जो रोज़ हमें पढ़ाने आते हैं, रोज़ हमसे बातें करने आते हैं, रोज़ हमें कितने गुण और कितनी शक्तियां देते हैं। तो कितना नशा होना चाहिए कि मुझे भगवान मिले हैं। तो सारा दिन इसी खुशी में रहना है, कुछ भी हो जाए। बाबा कहते हैं ना, खुशी जैसी खुराक नहीं, कुछ भी हो जाए लेकिन मुझे अपनी खुशी नहीं छोड़नी, कैसी भी परिस्थिति हो, क्योंकि परिस्थिति आई है चली जाएगी, लेकिन मेरी खुशी नहीं जानी चाहिए। फिर बाबा ने कहा क्योंकि वहां कहाँ जाएंगे, वहां जहां सुंदर सुंदर महल बनाएंगे।
हम जाते हैं अपने कहाँ? सुखधाम वाया शांति धाम। पहले बाबा हमें कहाँ ले जाएंगे? शांति धाम, मूल वतन। वहां से फिर हम आत्माएं और पॉलिश होके अच्छी तरह चमक के नीचे उतरेंगी सतयुग में। और वहाँ क्या क्या चीज़ें होंगी? सारी चीज़ें फर्स्ट क्लास होंगी। बाबा ने कहा वहाँ तन भी सुंदर होगा और निरोगी होगा। मतलब ये चीज़ें भी बुद्धि में अगर सोचते रहो तो कितना नशा चढ़ता है, कितनी खुशी आती है कि हम 21 जन्मों के लिए कहाँ जा रहे हैं। अगर घर से कोई 10 दिन के लिए घूमने भी जाता है ना तो वो भी कितना खुश होता है, तैयारी करता है अपनी बैग बैगेज बांध के, तो 10 दिन के लिए हम घूमने जा रहे हैं, और हमें तो बाबा 21 जन्मों के लिए ले जा रहा, तो कितना नशा चढ़ना चाहिए। बाबा ने कहा वहाँ अगर इस पिछाड़ी के पुराने शरीर में बीमारी आदि होती है तो रंज नहीं होना है, दवाई करनी है। अगर यहाँ पर अभी कोई बीमारी है, हिसाब किताब चुकतू हो रहे हैं, तो किसी से नाराज नहीं होना, बस उस दवाई की क्या करना है, बीमारी की दवाई करनी है। दादियाँ कहती थी ये भी दवाई क्या है, ड्राई फ्रूट है, ये कलयुगी जो ड्राई फ्रूट है, तो इस ड्राई फ्रूट को भी बीमारी के समय खाना चाहिए, जो ब-, डॉक्टर कहे उसको लेना चाहिए, क्योंकि दवाई से ही तो ठीक होंगे। फिर आज बाबा आपने गीत चलाया, महफिल में जल उठी शमा परवाने के लिए। अब मैं शमा अपने परवाने के लिए जल उठी हूँ, क्योंकि बाबा तो आ गया महफिल में। अब मैं इस महफिल में बाबा के साथ जाऊंगी तो मैं पूरा पूरा बाबा पर जल मिटी हूँ। बस मैं और मेरा बाबा सारा दिन इसी नशे में रहना है कि बस मेरे साथ कौन है, भगवान, मेरा बाबा। कैसी भी परिस्थिति हो तो क्या बोलो, मेरा बाबा, सब परिस्थिति खत्म। आज बाबा ने कहा ये गीत तो ना बहुत बार सुना, लेकिन वो दुनिया वाले तो इस गीत को नहीं समझते, इस गीत को बच्चों ने समझा है, बेहद के बाप ने हमें बताया। तो बेहद के बाप के हम बच्चे कौन हैं? पोतरे पोतरियां भी हैं। बाबा ने कहा ऐसे और कोई बाप नहीं कह सकता कि तुम मेरे जो है ना बच्चे भी और पोतरे पोतरियां भी हो। बाबा ने कहा ये भी वंडर की बात बताई। क्यों? क्योंकि शिव बाबा के भी हम बच्चे हैं और शिव बाबा ने ब्रह्मा बाबा को अडॉप्ट किया और ब्रह्मा बाबा ने हमें अडॉप्ट किया, तो शिव बाबा के हम पोतरे पोतरियां भी हो गए। और ब्रह्मा बाबा कौन हो गए हमारे? हमारे ब्रह्मा बाबा बाप भी हो गए और बाप का बाप दादा हो गया। तो दादा सिंधी में दादा बड़े भाई को भी कहते हैं, ब्रह्मा बाबा ही दादा हो गए। तो सारा गोल मोल है कि बाबा शिव बाबा के हम पोतरे पोतरियां भी हैं और बच्चे भी हैं। बाबा कहते हैं जो ऐसा कोई कह नहीं सकता कि हम आत्माओं से बात करते हैं, आत्मा सुनती है, लेकिन क्या बाबा कहते हैं मैं जो परमपिता परमात्मा हूं सो इस ब्रह्मा के तन में प्रवेश कर कर तुमको सिखलाता हूं। शिव बाबा कह रहे हैं कि मैं तो, मेरा तो शरीर है नहीं, मैं ब्रह्मा बाबा के तन में आकर तुम्हें सिखलाता हूं राजयोग।
बाबा ने कहा नहीं तो कैसे समझाऊं मैं, अब शिव बाबा का तन नहीं है तो कैसे बोलेंगे, तो उनको ब्रह्मा तन में आकर ही हमें समझाना है, क्योंकि बाबा कहते हैं मुझे आना ही ब्रह्मा के तन में है, नाम भी ब्रह्मा ही रखना है, तब तो ब्रह्मा कुमार कुमारियां कहलाओ। क्योंकि बाबा ने बाबा का नाम ब्रह्मा क्यों रखा? क्योंकि हमें ब्रह्मा कुमार कुमारियां कहलाएंगे। बाबा ने कहा उन दूसरे ब्राह्मणों से पूछो ना तो तुम कौन हो, वो कहते तो हैं हम ब्रह्मा की संतान है, लेकिन बाबा कहते हैं तुमको बताना, बता ना सके, वो कहेंगे हम ब्रह्मा की मुख वंशावली हैं, परंतु वो तो है कुख वंशावली, और हम कौन है? हम मुख वंशावली हैं। मैंने कहा कई बच्चे ना रूठ जाते हैं, हैं बाबा ने कहा कई बच्चे बाप से भी रूठ जाते हैं। अगर कोई भाई बहन ने कुछ कह दिया तो बाबा ने कहा परंतु शिव बाबा की मुरली तो सुनो ना, घर में बैठे रहो परंतु बाप का खजाना तो ले लो। शिव बाबा से कभी नाराज नहीं होना, बाबा की मुरली को कभी नहीं छोड़ना। कोई भी बात हो जाए, बात आएगी चली जाएगी एक दो दिन में, लेकिन वो जो बाद में पछतावा होता है कि दो दिन ऐसे ही मैंने मुरली छोड़ दी, तो इसलिए बाबा की मुरली को कभी नहीं छोड़ना, अमृत वेले कभी मिस नहीं करना। अगर कोई बात हो भी जाए तो उसको फौरन बिंदी लगा देनी है। का फिर बाबा ने आज कहा कि जो है ना खजाने के बगैर तुम क्या करेंगे। बाबा ने कहा ब्राह्मणों के संग में भी जरूर आना पड़े, अगर ब्राह्मणों के संग में नहीं रहेंगे तो बाबा ने कहा फिर शूद्रों के संग का असर पड़ जाएगा। तो मैं आत्मा किस संग में हूं? संग का रंग बड़ी जल्दी चलता है। बाबा इसलिए बार बार कहते हैं कि अपने संग की संभाल करनी है। बाबा ने कहा अगर संग अच्छा नहीं होगा ना तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। संग जो है ना बहुत ही, अगर हम कुसंग करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। बाबा ने कहा जो हंस है ना अगर वो बगलों के साथ मिल जाएंगे तो सत्यानाश हो जाएगी। तो हमें एक खिवैया एक बाप के साथ रहना है। बाबा ने कहा, कहा कि खिवैया जो है ना एक बाप को ही कहा जाता है, और बाकी कौन है? डुबोने वाले तो अनेक हैं। तो मैं आत्मा खिवैया के साथ रहूं, ब्राह्मण परिवार के साथ रहूं, संग में रहूं, ब्राह्मणों के संग में रह के, क्योंकि संगठन में भी योग करना बहुत पावर मिलती है। तो मुझे क्या करना है? हमेशा संग का बहुत बहुत ध्यान रखना है। आज बाबा ने कहा कोई भी चीज़ चाहिए हो ना तो मांग के लो, ऐसे नहीं उठानी भंडारे में से। तो ध्यान रखना, कहीं भी हम मधुबन में जाते हैं या कुछ भी है, कहीं सब्जी डिपार्टमेंट में या कहीं भंडारे में, तो अपने आप नहीं उठाना। बाबा ने कहा मांग के ले लो। बाबा ने कहा जो है ना बाबा मम्मा और अनन्य बच्चों से रीस नहीं करनी चाहिए।
बाबा भी महिमा करते हैं, क्या करते हैं कि फलाने बच्चे बहुत अच्छी सर्विस करते हैं, तो तुम बच्चों को भी उनका रिगार्ड रखना है। बाबा ने कहा सारा मदार क्या है? सारा मदार है ज्ञान और योग पर। तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं कि मेरा योग कितना है, मैं बाबा की याद में कितना रहती हूं और मेरे अंदर कितना ज्ञान है। बाबा ने जो मुझे ज्ञान दिया मैं औरों को वो ज्ञान सुना रही हूँ। बाबा ने कहा सेंसिबल बच्चे बड़ा युक्ति से चलते हैं, जानते हैं यह बरोबर हमसे ऊंच है तो उनको रिगार्ड भी देना है। तो मैं आत्मा हर आत्मा का रिगार्ड करूं, हर आत्मा से मैं अच्छे से बात करूं, बहुत मीठे से बात करूं, क्योंकि सब आत्माएं बाबा के बच्चे हैं। आत्मा आत्मा कौन है? भाई भाई। फिर बाबा हम बच्चों को कितनी अच्छी राय देते हैं, कहते हैं कि पांच विकारों पर जीत पानी है। बाबा ने कहा इससे विदाई तो अंत में होनी है, तब तक कुछ ना कुछ खामियां रहेंगी बाबा कहते हैं, लेकिन उनको हटाने का पुरुषार्थ करना है। अंत तक भी जो है ना क्या करेंगे, देही अभिमानी बनना है, पुरुषार्थ करते रहना है। बाबा कहता कोई ना कोई खामी रहेगी, लेकिन अगर हम पुरुषार्थ करेंगे ना वो सारी खामियां खत्म हो जाएंगी। और याद किसको करना है? बाबा ने कहा शांति धाम और सुख धाम को, तो खुशी रहेगी। तो जितना हम सारा दिन शांति धाम और सुख धाम को याद रहेंगे तो याद रखेंगे तो खुशी में रहेंगे हम, क्योंकि हम कहाँ जाते हैं? सुख धाम वाया शांति धाम। फिर बाबा ने कहा, और बाबा ने कहा भक्ति भी किसकी करनी है? पहले भक्ति एक की होती थी, बाद में कितनी अनेकों की भक्तियां हो गई हैं। तो अब मैं क्या कर रही हूँ? अब मुझे जब से ज्ञान मिला है तो मैं बाबा शिव बाबा की याद में रहकर हर कर्म कर रही हूँ। बाबा ने कहा अब जो है ना ब्रह्मा द्वारा तो स्थापना हो रही है और शंकर द्वारा दुखधाम का विनाश हो रहा है। बाबा ने कहा अब सुखधाम के लिए ना पुरुषार्थ करना, लेकिन सुखधाम को कोई जानते नहीं है। अगर जानते हो तो वहां पहुंच जाए ना। तो बाबा कहते हैं पंख लगा के उड़ जाओ बस। तो हमें सबको, सब आत्माओं को परिचय देना है भगवान का कि बच्चे ये दुखधाम है, अब खत्म होने वाला है, तो सुखधाम चलने की तैयारी करो। बाबा ने कहा सब आत्माओं के पंख टूटे हुए हैं। बाबा कहते हैं तुम बच्चे काल पर विजय पाते हो। अब कैसे काल पर विजय पाएंगे? जब इस समय हम बाबा की याद में रहेंगे, क्योंकि कालों का काल कौन है? बाप ही काल पर विजय पहनाएंगे, स्वयं शिव बाबा आकर काल पर विजय पहनाएंगे। बाबा ने कहा तो यह सब धारणा ना कर पतितों को पावन बनना है। बस एक ही काम है कि पतितों को पावन बनना, सिर्फ प्रभावित होकर जाएंगे उससे क्या फायदा। भाई ये ना हो कि आए आत्मा और प्रभावित होकर जाए, नहीं, उन पतितों को भी पावन बनाने की अच्छे से युक्ति बतानी है और ऐसा उनके अंदर ज्ञान भर जाए कि वो भी पावन बन जाए। वो भी ये कहें कि कैसे, कि उसके लिए क्या करना है, सात दिन का कोर्स कराना है। बाबा ने कहा कोई कोई बच्चे चलते चलते ब्राह्मणी से भी रूठ जाते हैं। फिर बाबा ने कहा, आज बाबा ने रूठने पे तीन चार बार बोला, तो ध्यान रखना है कि किसी से रूठना नहीं है।
बाबा ने कहा औरों से रूठे तो रूठने दो, मेरे से रूठे तो मुर्दा बन जाएंगे। शिव बाबा से कभी नहीं रूठना, कभी शिव बाबा के साथ अमृत वेला मिस नहीं करना, मुरली मिस नहीं करनी, नहीं तो बाबा कहते हैं मुर्दे बन जाएंगे। बाबा कहते हैं खजाना लेते रहो, धन दिए धन ना खुटे। बाबा का धन ऐसा है जितना खजाने लेंगे, जितना अमृत वेले खजाना लेना ले लो, जितनी मुरली पढ़नी है पढ़ लो। ये बाबा के ज्ञान के खजाने हैं और ज्ञान का खजाना कभी खुटता नहीं है, बढ़ता ही है, क्योंकि जितना ज्ञान बांटोगे उतना बढ़ता रहेगा। बाबा ने कहा फिर धूतियां और धूते भी होते हैं कई, तो वो नहीं बनना। कौन से धूते धूतियां? बाबा ने कहा जो परचिंतन करने वाले हैं, तो उनसे बहुत संभाल करनी है। तो मैं आत्मा कितनी संभाल करती हूँ, चेक करना है कि मैं किसी भी ऐसे संग में ना जाऊं जहां गड़बड़ हो जाए। बस बाबा कहते हैं कि बच्चों को सर्विस का बहुत शौक होना चाहिए, डूबे हुए को बाहर निकालना है। जो बाबा के बच्चे नहीं हैं, जो कहते हैं हम बहुत दुखी हैं, हमें बहुत परेशानी है, तो उनको उनके दुखों को दूर करना है, उनकी परेशानियों को दूर करना, उनको बाबा का बनाना है, बाबा का परिचय देना है। फिर बाबा ने कहा इसमें भी क्या करना है, चैरिटीज बिगिंस एट होम, पहले घर से शुरुआत करनी है। बाबा कहते हैं बाप भी पहले पहले ब्रह्मा बच्चे को उठाते हैं, उन्होंने भी शुरू शुरू में क्या ब्रह्मा बाबा के तन में आकर उनको उठाया। बाबा ने कहा तुम फिर अपने बच्चों को उठाओ, जिए दान दो। तो मैं आत्मा चेक करूं कि मैं अपने घर से शुरुआत करी है कि घर के फैमिली मेंबर सब बाबा के पहचान गए हैं, बाकी हर एक का अपना अपना पार्ट है। फिर बाबा ने आज कहा कि जो ज्ञान योग में तीखे होंगे ना वही अच्छी सर्विस करेंगे, और उन्हें बहुत बहुत रिगार्ड भी देना, आप आप कहकर बात करनी है, बहुत मैनर से बात करनी है, तुम तुम नहीं करना, और कभी किसी से रूठना नहीं है। और धूती पने का तो बिल्कुल परचिंतन कुछ भी नहीं करना, इस पर आज बहुत ध्यान देना, बहुत संभाल करनी है कि मेरे से कोई भी ऐसा शब्द ना निकले जिससे दूसरी आत्मा को कोई तकलीफ हो। फिर आज बाबा ने वरदान दिया, बाबा ने कहा डबल लाइट स्थिति द्वारा उड़ती कला का अनुभव करने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। बाबा कह रहे हैं अब डबल लाइट बन जाओ। बार बार वरदान आ रहे हैं बाबा के, डबल लाइट स्थिति द्वारा उड़ती कला का अनुभव करने वाले सर्व आकर्षणों से मुक्त भव। जब कोई आकर्षण ही नहीं होगा तो उड़ते रहेंगे। तो बाबा ने कहा अभी चढ़ती कला का समय समाप्त हुआ, अब उड़ती कला का है। अब जो है ना बाबा कहते थे पहले तो स्पीड भागो, अब बाबा ने कहा भागने का खत्म हुआ, अब जो है ना चढ़ती कला का भी धीरे धीरे, अब तो उड़ना है। बाबा ने कहा जितना ऊपर उड़ोगे ना तो उड़ती कला की निशानी क्या है कि डबल लाइट। बाबा ने कहा थोड़ा भी बोझ होगा तो नीचे आ जाएंगे। तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं, मुझ आत्मा पे कोई बोझ तो नहीं है।
कोई किसी विकार का बोझ या कोई किसी भी आत्मा के साथ कोई ऐसी बात हो इसका बोझ या और परिस्थितियों का बोझ, कोई भी बोझ नहीं होना चाहिए, क्योंकि सब कुछ मैंने बाबा को दे दिया, तन मन धन समय श्वास संकल्प सब बाबा का। तो ट्रस्टी बन के चलना, जब मेरा कुछ है ही नहीं तो मेरा कोई बोझ नहीं है, तो मैं आसानी से उड़ जाऊंगी। बाबा ने कहा चाहे अपने संस्कारों का बोझ हो, वायुमंडल का भी हो, जो मेरे पुराने संस्कार हैं अब उनका तो बोझ नहीं है, वो भी सारे दे दिए बाबा को। तो वायुमंडल का, किसी आत्मा के संबंध संपर्क का हो, कोई भी बोझ हलचल में लाएगा, इसलिए वही कहीं भी लगाव ना हो। बाबा ने कहा कोई भी बोझ होगा ना वो हलचल में लाएगा, तो मेरा कहीं लगाव ना हो, स्नेह सबसे हो, सब आत्मा भाई भाई हैं, लेकिन मेरा कहीं लगाव ना हो, जरा भी कोई आकर्षण आकर्षित ना करे, नहीं तो जो आकर्षण आकर्षित करेगा वही नीचे ले आएगा। फिर बाबा ने कहा जब ऐसे आकर्षण मुक्त बनेंगे ना तो डबल लाइट बन, तब संपूर्ण बन सकेंगे। तो मैं आत्मा अपने को चेक करूं कि मेरे अंदर कोई पुराना संस्कार तो नहीं रह गया, या मैं किसी व्यक्ति, वस्तु, किसी वैभव के प्रति आकर्षित तो नहीं होती। ब्राह्मण परिवार है, सबके साथ मिलके रहना, लेकिन बुद्धि का योग एक बाबा के साथ लगा रहे। जब बाबा के साथ बुद्धि का योग लगा रहेगा तो हम डबल लाइट बन जाएंगे, आकर्षण मुक्त हो जाएंगे। फिर बाबा ने आज स्लोगन में कहा, स्नेह का चुंबक बनो तो गलानी करने वाले भी समीप आकर स्नेह के पुष्पों की वर्षा करेंगे। अब देखो ऊपर भी कहा ना, स्नेही बनना है, सबके साथ स्नेह हो, मैं आत्मा सब आत्माओं के साथ स्नेह रखूं, लेकिन याद एक बाबा को करूं। और जितना हम स्नेह करेंगे ना तो जो हमारी गलानी करने वाले हैं ना वो भी हमारे पे क्या करेंगे, पुष्पों की वर्षा करेंगे। फिर आज बाबा ने चार तरीके, तो चौथा पॉइंट आज बताया, लवलीन स्थिति का अनुभव करो। उसमें बाबा ने कहा बाप के प्यार में ऐसे समा जाओ जो मैंपन और मेरापन समाप्त हो जाए, बस मैं बिंदी और बाबा बिंदी, ऐसे प्यार में समा जाओ जिससे कि मेरा मैंपन और जो है ना मैंपन और मेरापन समाप्त हो जाए। बाबा ने कहा नॉलेज के आधार से बाप की याद में समाये रहो तो यह समाना ही लवलीन स्थिति है। जब लव में लीन हो जाते हैं हो, अर्थात लगन में मगन हो जाते हो, तब बाप के समान बन जाते हो कि मैं कौन, मैं आत्मा ज्योति बिंदु, शिव बाबा ज्योति बिंदु। बस बैठ जाओ बाबा के पास, बाबा मेरा मन नहीं कर रहा नीचे जाने का, बस मैं और मेरा बाबा। उसके लव में कितना बाबा हमें कितनी लाइट और माइट दे रहा है, कितना हल्का कर रहा है।
बस सूक्ष्म वतन में आ जाओ, ब्रह्मा बाबा से मीठी मीठी बातें करो, बस खो जाओ बाप दादा के लाभ में। जितना हम बाबा से बातें करेंगे, लव में रहेंगे तो लवलीन अवस्था को पालेंगे। ओम शांति। अब हम सब उड़ चले विश्व ग्लोब पर, बाप दादा की किरणें मुझ फरिश्ते पर और मुझसे विश्व की 800 करोड़ आत्माओं पर, प्रकृति के पांचों तत्वों पर, ग्रहों पर, सारे महाद्वीपों पर बाबा की किरणें जा रही हैं और सारा विश्व सतो प्रधान होता जा रहा है। मैं फरिश्ता बाप दादा के साथ सारे विश्व का चक्कर लगाते हुए वापस सूक्ष्म वतन में बाप दादा से दृष्टि लेते हुए बाबा के लव में लीन होते हुए वापस इस देह रूपी मंदिर में बैठ गई हूँ। बाबा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व में जा रही हैं। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।